नमस्कार साथियों, फिज एक्सेलिंसी, अब्दुला साहिज जी, आपको अद्रक्षपत संभालने की हार्दिक बधाई, आपका अद्रक्षपत बनना सभी विकास स्विल देशों और विशेशकर, स्मॉल आइलेंड डेवलपिंग स्टेट्स के लिए बहुत गवरोव की बात है, अद्रक्ष महोद आए, गत डेड़ वर्ष से, पुरा विश्व, सौ साल में आई सबसे बड़ी महामारी का सामना कर रहा है, ऐसी भैंकर महामारी में जीवन गवाने वाले सभी लोगों को मैं स्रधान्जली देता हूं और परिवारों के साथ अपनी संवेदनाए व्यक्त करता हूं, अध्यक्ष महोदय, मैं उस देश का प्रतिनीदित्व कर रहा हूं, जिसे मदर अब डेमोक्रेसी का गवरव हासिल है, लोग तंत्र की हमारी हजारों वर्षों की महान परंपरा रही है, इस पंदरा अगस को भारत ने अपनी आज़ादी के पच्चतरवे साल में प्रवेश किया है, हमारी विविदता हमारे ससक्त लोग कंत्र की पहचान है, एक ऐसा देश जिसमें दरजनों भाशाएं हैं, सेंक्डों बोलियां हैं, अलग अलग रहन सहन खानपान हैं, ये वाइबरन डेमोक्रेसी का बहतरीन उधारण है, ये भारत के लोग तंत्र की ताकत है, कि छोटा बच्चा जो कभी एक रेलवे स्टेशन के टी स्टॉल पर अपने पीता की मदद करता था, वो आज चोथी बार भारत के प्रधान मंत्री के तोर पर UNGA को संभुधित कर रहा है, सबसे लंबे समय तक गुजरात का मुख्यमंत्री और फिर पिछले साथ साल से भारत के प्रधान मंत्री के तोर पर मुझे Head of Government की भुमिका में देश वास्यों की सेवा करते हुए बिस साल हो रहे हैं। और मैं अपने अनुभव से कह रहा हूं। यस, डेमोक्रेसी कैन डिलिवर। यस, डेमोक्रेसी है डिलिवर। अध्यक्षम होदाय, एकात्म मानव दर्षन के प्रणेता पंडित दिन दयालु पात्याजी की आज जन्म जैन्ती है। एकात्म मानव दर्षन यानि एंटर्यक्षम हमद्स्टी आटर्थाथ स्वसे शमस्ति तक बिकास और वि्ष्तार की सहयात्रा। EXPANSION OF THE SELF MOVING FROM INDIVIDUAL TO THE SOCIETY, THE NATION एंड एंटाइर हुमेनिटी और ये चिंतन अन्तियो दय को समर्पित है अन्तियो दय को आज की परिभाशा में इसी भावना के साथ भारत आज इंतिग्रेटेड इक्विटेबल डेवलोप्मेंट की रहा पर आगे बढ़ रहा है विकास सर्व समावेशी हो सर्व स्पर्शी हो सर्व व्यापी हो सर्व पोशक हो यही हमारी प्राथ्वित्ता है बीते साथ वर्षों में भारत में 43 करोड से जादा लोगों को बैंक की व्यवत्था से जोड़ा गया है जो अब तक इससे वंचित थे आज 36 करोड से अधिक ऐसे लोगों को भी बीमा सुरक्षा कबच मिला है जो पहले इस बारे में सोज भी नहीं सकते थे पचास करोड से जादा लोगों को मुप्त इलाज की सुविधा देकर भारत ने उन्हें क्वालिटी हेल्थ सर्विस से जोड़ा है भारत ने तीन करोड पक्के घर बना कर बेघर यानी होमलेस परिवारों को होम ओनर्स बनाया है अध्यक्ष महवदय प्रदूसीत पानी भारती नहीं पूरे विश्व और खासकर गरीब और विकासिल देशों की बहुत बड़ी समस्या है भारत में इस चनोती से निपटने के लिए हम सत्रा करोड से अधिक घरों तक पाइप से साफ पानी पहुँचाने का बहुत बड़ा अभियान चला रहे है विश्व की बड़ी-बड़ी समस्तावों ने ये माना है कि किसी भी देश के विकास के लिए वहां के नागरिकों के पास जमीन और घर के प्रॉपर्टी राइट्स यानि ओनर्शिप का रिकॉर्ड होना बहुत जरूरी है दुनिया के बड़े-बड़े देशों में बड़ी संख्या में ऐसे लोग है जिनके पास जमीनों और घरों के प्रॉपर्टी राइट्स नहीं है आज हम भारत के छे लाग से अधिक गाउं में ड्रोन से मैपिंग करा कर करोडों लोगों को उनके घर और जमीन का डिजिटल रिकॉर्ड देने में जूटे हैं यह डिजिटल रिकॉर्ड प्रॉपर्टी पर विवाद कम करने के साथ ही एक्सेस टू क्रेडिक्ट बैंक लोन तक लोगों की पहुँच बढ़ा रहा है अध्यक्ष महोदय आज विश्व का हर छठा व्यक्ति भारती है जब भारतियों की प्रग्यति होती है तो विश्व के विकास को भी गती मिलती है विश्व की बहुत मदद कर सकते हैं और उनकी कम लागत दोनों अतुनिय है हमारे Unified Payment Interface UPI आज भारत में हर महिने तीन सो पचास करोड से ज़्यादा ट्रांजेक्शन हो रहे हैं भारत का वैक्सिन डिलिवरी प्रेटफॉर्म कोविन एक ही दिन में करोडो वैक्सिन डोड लगाने के लिए डिजीटल सपोर्ट दे रहा है UNGA को ये जानकारी देना चाहता हूँ कि भारत ने दुनिया की पहली दुनिया की पहली DNA वैक्सिन विक्सित कर ली है जिसे बारा साल की आयू से ज़्यादा के सभी लोगों को लगाये जा सकता है एक और M-RNA वैक्सिन अपने डवलप्मेंट के आखरी चरण में है भारत के वैज्यानिक कोरोना की एक नेजल वैक्सिन के निर्माण में भी जूटे है मानवता के प्रती अपने दाईत्व को समझते हुए भारत ने एक बार फिर दुनिया के जरूरत मंदों को वैक्सिन देनी शुरू कर दी है मैं आज दुनिया भर के वैक्सिन मेनिफेक्चर्स को भी आमंत्रिच करता हूँ आज हम सब जानते हैं कि मानव जीवन में टेक्नोलोजी का कितना महत्व है लेकिन बदलते हुए विश्वम है टेक्नोलोजी विट देमोक्रेटिक वैल्यूज ये सुनिशित करना भी आवशक है भारतिय मुल्के डॉक्टर्स, इनोवेटर्स, इंजीनियर्स, मैनेजर्स किसी भी देश में रहे हमारे लोकतांत्रिक मुल्य उन्हें मानवता की सेवा में जूटे रहने की पेढ़ना देते रहते हैं और यह हमने इस कोरोना काल में भी देखा है अध्यक्ष महोदय कोरोना महमारी ने विश्व को ये भी सबक दिया है कि वैश्वीक अर्थिववस्ता को अब और अधिक डावर्शाई भाई किया जाए इसके लिए ग्लोबल वेल्यू चेंज का विस्तार आवशक है हमारा आत्म निर्भर भारत अभ्यान इसी भावना से प्रेरित है ग्लोबल इंडस्ट्रियल डाइवर्सिफिकेशन के लिए भारत विश्व का एक लोकतांत्रिक और भरोसे मन्द पार्टनर बन रहा है और इस अभियान में भारत ने एकोनामी और एकोलोजी दोनों में बहतर संतुलन स्थापित किया है बड़े और विक्सित देशों की तुलना में क्लाइमेट एक्षन को लेकर भारत के प्रयासों को देखकर आप सभी को निश्चित ही गर्ब होगा आज भारत बहुत तेजी के साथ 450 गीगावर्ट रिनियरबल एनरजी के लक्ष की तरफ बढ़ रहा है हम भारत को दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन हब बनाने के अभियान में भी जुट गए है अध्यक्ष मवद है हमें अपनी आने वाली पीडियों को जवाब देना है कि जब फैसले लेने का समय था तब जिन पर विश्व को दिशा देने का दैत्व था वो क्या कर रहे थे आज विश्व के सामने रिग्रेसिव थिंकिंग और एक्स्ट्रीमिजम का खत्रा बढ़ता जा रहा है इन परिस्थितियों में पूरे विश्व को साइन्स बेज रेश्टनल और प्रोग्रेसिव थिंकिंग को विकास का आधार बनाना ही होगा साइन्स बेज एप्रोच को मजबूत करने के लिए बारत एक्स्प्रियंस बेज लर्निंग को बढ़ावा दे रहा है हमारे हाँ स्कूलों में हजारों अटल टिंकरिंग लैप्स खोली गई हैं इंक्यूबेटर्स बने हैं और एक मजबूत स्टार्टप इको सिस्टेम विक्सिस हुआ है अपनी आजादी के 75 वर्ष के उपलक्ष में जब हम आजादी कामरित महोत्षव मना रहे हैं भारत 75 ऐसे सेटलैट्स को अंतरिक्ष में भेजने वाला है जो भारतिय विद्यार्थी स्कूल कॉलेजों में बना रहे हैं अद्दक जी दूसरी और रिग्रेसिव थिंकिंग के साथ जो देश आतंगवात का पोलिटिकल टूल के रुपे इस्तमाल कर रहे हैं उन्हें ये समझना होगा कि आतंगवात उनके लिए भी उतना ही बड़ा खत्रा है ये सुनिशित किया जाना बहुत जरूरी है कि अफगानिस्थान की धर्ति का इस्तवाल आतंगवात फैलाने और आतंगवात की हमलों के लिए न हो हमें इस बात के लिए भी हमें इस बात के लिए भी सतर्क रहना होगा कि वहां की नाजुक स्थिंकियों का कोई देश अपने स्वार्थ के लिए एक टूल की तरह इस्तेमाल करने की कोशिश न करें इस समय अफगानिस्थान की जनता को वहां की महलाओं और बच्चों को वहां की माइनोरिटीज को मदद की जरुरत है और इसमें हमें अपना दाइत्व निभाना ही होगा अध्यक्षम होदाए हमारे समंदर भी हमारी साजी विरासप है इसलिए हमें ये ध्यान रखना होगा कि ओसन डिसोर्सिस को हम यूज करें अब्यूज नहीं हमारे समंदर अंतर राष्टिय व्यापार की लाइफ लाइन भी है इन्हें हमें एक्स्पांशन और एक्स्लूजन की दोड़ से बचा कर रखना होगा रूल बेज वर्ड आर्डर को ससक्त करने के लिए अंतर राष्टिय समुदाय को एक सूर में आवाज उठानी ही होगी सुरक्षा परिशद में भारत की प्रसिडेंसी के दोरान बनी विश्टूर्थ सहमती विश्वकों मेरिटाइम सिकूरिटी के विशे में आगे बढ़ने का मार्क दिखाती है अध्यक्ष महोदाय भारत के महान कुट नितिग्य आचारिय चानक्य ने सदियों पहले कहा था कालाती क्रमात काल एव फलम पिवती जब सही समय पर सही कार्य नहीं किया जाता तो समय ही उस कार्य की सभलता को समाप्त कर देता है सयुक्त राश को खुद को प्रासंगिक बनाए रखना है तो उसे अपनी इफेक्टिवनेश को सुधारना होगा रिलाइबिलिटी को बढ़ाना होगा यूएन पर आज कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं इन सवाल को हमने क्लाइमेट क्राइसिस में देखा है कोवीड के दोरान देखा है दुनिया के कई हिस्सों में चल रही प्रोक्सी वार आतंकबाद और अभी अफगानिस्तान के संकट ने इन सवालों को और गहरा कर दिया है कोवीड के ओरीजिन के संदर्व में और इज अब डूइंग बिजनेस रैंकिंग को लेकर वैश्विक गवरनेंस से जुड़ी संस्ताओं ने दसकों के परिशम से बनी अपनी विश्वर से जयता को नुक्षान पहुचाया है यह आवशक है कि हम वीएन को ग्लोबल आडर, ग्लोबल लॉंस और ग्लोबल वैल्यूज के संवरक्षन के लिए निरंतर सुद्रड करें मैं नोबल पुरशकार विजेता गुरुदेव रबिंद्र नाट तगोर जी के शब्दों के साथ अपनी बात समाप्त कर रहा हूँ शुभो कर्मपोथे, धोरो निर्भोयोगान, शौब दुर्बल सौन्योष होक अबोशान अर्थात अपने शुभ कर्मपत पर निर्भीक होकर आगे बढ़ो, सभी दुर्बलताएं और संकाएं समाप्त हो ये संदेश आज के संदर्व में सयुक्त रास के लिए जितना प्रासंगिक है, उतना ही हर जिम्मेदार देश के लिए भी उतना ही प्रासंगिक है मुझे विश्वास है, हम सब का प्रयास विश्व में सांती और सवहार्द बढ़ाएगा, विश्व को स्वस्थ, सुरक्षित और सम्रद बनाएगा इनी सुब कामराओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार